पुरानी पेंशन की चाह रखने वालों के लिए नई अपडेट निकल कर आ रही है। अगर आप भी पुरानी पेंशन की मांग कर रहे हैं तो इस वीडियो को आप जरूर वॉच करिएगा। आपको बता दें कि 10 अगस्त 2023 से महाहंगामा होने जा रहा है। जी हाँ, उसी को लेकर कई बड़े ऐसे राज्य हैं जिनमें सरकार पेंशन को लागू कर सकती है। अब 10 अगस्त में क्या होने वाला है उसके बारे में हम आपको इस वीडियो के माध्यम से तमाम जानकारी देने वाले हैं और किन राज्यों में पेंशन लागू हो सकती है उसके बारे में भी हम आपको यहाँ पर जानकारी देंगे। तो अगर आप भी एक कर्मचारी हैं, पेंशन लाभार्थी हैं और पुरानी पेंशन की मांग कर रहे हैं तो आप हमारे साथ अंत तक बने रहेगा, वीडियो को देखते रहेगा। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। अगर आपने वीडियो को लाइक नहीं किया तो वीडियो को लाइक कर दीजिए। देखिए, पुरानी पेंशन को लेकर देश भर में हलचल मची हुई है। सभी देश के कर्मचारी पुरानी पेंशन को लेकर मांग कर रहे हैं कि पुरानी पेंशन को लागू किया जाए। हालांकि कई बड़े ऐसे राज्य हैं जिनमें पुरानी पेंशन को लागू कर दिया गया है, लेकिन अब से जो बाकी के राज्य हैं उन कर्मचारियों की यही मांगे हैं कि सरकार नई पेंशन को हटाकर पुरानी पेंशन को लागू करे, क्योंकि आप सभी जानते ही हैं कि नई पेंशन से ज़्यादा पुरानी पेंशन में लाभ मिलता है। नई पेंशन की अगर बात की जाए तो नई पेंशन में आपको इन्वेस्टमेंट करना होता है, यह एक बाजार पर आधारित होती है, लेकिन पुरानी पेंशन में ऐसा कुछ भी नहीं है। यह पूरी राशि सरकार की तरफ से ही दी जाती है। कई बड़े फायदे हैं जो नई पेंशन में नहीं मिलते हैं, लेकिन पुरानी पेंशन में दिए जाते हैं। इसीलिए पुरानी पेंशन को लेकर मांग की जा रही है। दोस्तों, हाल ही में एक अपडेट जारी किया गया है जिसके अंतर्गत पुरानी पेंशन लागू हो सकती है, इनके कर्मचारियों द्वारा हल्ला बोल दिया गया है। देखिए, रेलवे कर्मचारियों के संगठन N F I R, U R M U और अन्य महासंघ साथ मिलकर नई पेंशन योजना के खिलाफ महारैली निकालने वाले हैं। अगर आप भी एक कर्मचारी हैं, पेंशन लाभार्थी हैं, पुरानी पेंशन की मांग कर रहे हैं तो आप भी इस रैली में शामिल हो सकते हैं। इस रैली की जो तारीख है वह भी निर्धारित हो चुकी है, यानी कि रेलवे कर्मचारियों के संगठन 10 अगस्त को दिल्ली के रामलीला मैदान में महारैली करेंगे, जिसमें दोस्तों देश भर के जो अन्य संगठनों के कर्मचारी हैं वह भी शामिल होने जा रहे हैं। आप भी इसमें शामिल हो सकते हैं अगर आप पुरानी पेंशन की मांग कर रहे हैं, पुरानी पेंशन लेना चाहते हैं। क्योंकि दोस्तों आप सभी जानते ही हैं कि जो चुनाव है वह बहुत ही नज़दीक है, जिसको लेकर सरकार आपकी जो मांगे हैं वह पूरी कर सकती है।
दोस्तों, जो कर्मचारियों का हक है वह कर्मचारियों को मिलना ही चाहिए, क्योंकि कर्मचारी अपनी पूरी ज़िंदगी सरकार के कामकाज में ही बिता देती है। अगर कर्मचारी का हक भी कर्मचारियों को ना मिले तो ऐसी नौकरी का ही फायदा क्या है। तो जो कर्मचारियों का हक है वह कर्मचारियों को मिलना चाहिए। और दोस्तों, आपको बता दें कि पुरानी पेंशन योजना यानी ओल्ड एज पेंशन के अंतर्गत सरकार साल 2004 से पहले कर्मचारियों को रिटायरमेंट के बाद एक निश्चित पेंशन देती थी। यह पेंशन कर्मचारी के रिटायरमेंट के समय उनके वेतन पर आधारित होती थी, यानी कि जिस प्रकार से भी उनकी पेंशन सॉरी उनकी सैलरी होती थी उसी बेस पर उन्हें पेंशन भी दी जाती थी। यानी कि 50% जो राशि है वह पेंशन के रूप में मिलती थी। अगर मान लीजिए कि आपकी जो सैलरी है उस वक्त तीस हज़ार रुपये थी रिटायर होते वक्त, तो उसमें से 50% हिस्सा जो है पेंशन के रूप में दिया जाता था, यानी कि पंद्रह हज़ार रुपये पेंशन के रूप में दिया जाता था। इसी प्रकार से दोस्तों, अगर कर्मचारी की मृत्यु हो जाती थी तो पुरानी पेंशन के अंतर्गत रिटायरमेंट जो हुए कर्मचारियों की मृत्यु होने के बाद उनके परिजनों को पेंशन दी जाती थी, उनके परिवार वालों को पेंशन दी जाती थी। तो इसीलिए कर्मचारी पुरानी की, पुरानी पेंशन की मांग कर रहे हैं ताकि उन्हें अधिक लाभ मिले और जो कर्मचारियों का हक है वह कर्मचारियों को मिलना चाहिए। यदि आपका कोई भी सवाल है तो आप सवाल कर सकते हैं, आप सभी के सवालों का जवाब दिया जाएगा। और जाते जाते आपसे हम यही निवेदन करेंगे कि अगर आपने वीडियो को लाइक नहीं किया है तो कृपया वीडियो को लाइक कर दीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर भी कर दीजिएगा। तो मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए दोस्तों जय हिंद जय भारत। चैनल को आप जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा।